Model school और Excellence स्कूल के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके environment और साइंस के जो है ना क्वेश्चन है, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से। आपका जो एग्ज़ाम जो है ना 2023 में होने वाला है उसके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे हैं उनके आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने हैं और जो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ उनको लिखते जाना, जिससे कि लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज़ कर पाएंगे। अगर इसका पीडीएफ चाहिए हो तो आप मैसेज कर देना, तो आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, निम्न में से किस तिथि को दिन और रात बराबर होते हैं? तो आपके जो दिन रात किस दिन को बराबर होते हैं? 21 मार्च, 23 सितंबर, 22 सितंबर, ए और बी दोनों। तो यहाँ पे जो है ना इसका राइट आंसर होने वाला है ए और बी दोनों, 23 सितंबर और 22 सितंबर इसका जो है ना सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवनटीन, चंद्र चंद्र ग्रहण होता है जब? ऑप्शन ए पृथ्वी सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाता है तब होता है। सूर्य और पृथ्वी एवं चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं तब होता है। पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच सूर्य आ जाता है तब होता है। या ऑप्शन डी पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में आ जाती है तब होता है। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है पृथ्वी जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तभी चंद्र ग्रहण होता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, सूर्य ग्रहण होता है जब सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच आ जाता है, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी सूर्य जब पृथ्वी एवं चंद्रमा के एक सीधी रेखा में होते हैं। ऑप्शन सी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में आ जाता है तब, या सूर्य एवं पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तब होता है। तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन डी, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है तब सूर्य ग्रहण होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19, मध्यरात्रि का सूर्य कहाँ कहाँ दिखाई देता है? अंटार्कटिका में, अकार्टिका में, अंटार्कटिका में, नॉर्वे में या उपरोक्त सभी में? तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी में, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आ चुका है आपके एग्जाम में, तो learn now and write now. Question number 20, पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहते हैं? मेंटल, क्रोड, भूपर्टी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है भूपर्टी यानी कि क्रस्ट। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। So learn now and write now. Question number 21, पृथ्वी की ऊपरी भूपर्टी में किस तत्व की मात्रा सर्वाधिक है? ऑप्शन ए लोहा, option B oxygen, option C aluminium, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ से जो इसका राइट आंसर है वो है आपका ऑक्सीजन, ऑप्शन बी जो है ना करेक्ट आंसर है। तो learn now and write now. Question number twenty three twenty two, ट्वेंटी वन का जो है ना आपका ऑक्सीजन राइट आंसर है। ट्वेंटी टू, खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? ऑप्शन ए अवसादी, ऑप्शन बी आग्नेय, ऑप्शन सी कायांतर, ऑप्शन डी इन सभी में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए अवसादी में। अगर आपको ज़्यादा नंबर चाहिए तो आप लास्ट ईयर के जो है ना Solved Paper ज़रूर लगाइए, जिससे कि वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं आपके एग्जाम में। अगर वो कंप्लीट कर लेते हैं तो पचास से साठ नंबर आपके वहीं से रिपीट होने वाले हैं। बाकी के लिए मैं करवा रहा हूँ, इन प्रैक्टिस सेट को भी करते जाइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वनस्पति एवं जीव जंतुओं का जीवाश्म कैसी चट्टानों में पाया जाता है? ऑप्शन ए अवसादी, ऑप्शन बी आग्नेय, ऑप्शन सी कायांतर, ऑप्शन डी ये सभी। तो यहाँ पर जो है ना इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अवसादी। अवसादी चट्टान इसका सही आंसर है। ये भी क्वेश्चन पेपर में आ चुका है आपके। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? एकांकुआ ज्वालामुखी, option B Kilimanjaro, option C Cotopaxi, option D Mauna Loa. तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन सी कोटोपैक्सी, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भूकंप की तीव्रता की माप किस यंत्र के द्वारा की जाती है? मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Richter scale, option B seismograph, option C slide caliper, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर आपको आप में किसी को ये आंसर पता है तो आप ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। अगर आपने ऑप्शन बी किया है तो आपका सही आंसर है। आपका जो है ना ऑप्शन बी अगर आपने कर रखा है तो सिस्मोग्राफ आपका बिल्कुल ही सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है? Option A Kilimanjaro, option B Chimborazo, option C Cotopaxi, option D Kasat. तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कोटोपैक्सी, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? Option A Asia, option B Antarctica, option C Africa, option D Australia. तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर है। So learn now and write now. Question number twenty eight, विश्व का सबसे ऊंचा पठार है? अरब का पठार, ऑप्शन ए मंगोलिया का पठार, ऑप्शन बी तिब्बत का पठार, ऑप्शन सी कंबोडिया का पठार, ऑप्शन डी कोलंबिया है सॉरी। तो यहाँ पर जो है ना इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तिब्बत का पठार। तिब्बत का पठार जो है ना सबसे ऊंचा पठार माना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, विश्व की सबसे गहरी झील है टिटकटका टिटिकाका, जिसे हम बोलविया भी कहते हैं। ऑप्शन बी चाड, जिसे दक्षिण अफ्रीका में है जो, बैकाल जो रूस में है, या जिनेवा जो स्विट्ज़रलैंड में है। कौन सी सबसे गहरी झील है? तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर होगा बैकाल झील, जो कि रूस में है, सबसे गहरी झील है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ चुका है आपके एग्जाम में, सो most important question है। So learn now and write now. Question number thirty, विश्व की सबसे बड़ी झील है। Option A Superior, option B Caspian, option C Baikal, option D Titicaca. तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर क्या होगा? अगर आपने ऑप्शन बी किया है तो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है कैस्पियन। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, विश्व की सबसे मीठे पानी की झील कहाँ पर है? ऑप्शन ए मीठे पानी की झील है, कौन सी है? Superior, option B Caspian, option C Baikal, option D Victoria. तो आपका जो है ना राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन ए सुपीरियर झील। सुपीरियर झील इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। Option A Victoria, option B Erie, option C Michigan, option D Caspian. तो यहाँ पर अगर आपने ऑप्शन डी किया है तो आपका राइट आंसर है कैस्पियन। अपनी प्रैक्टिस करते जाइए, अगर आपके आंसर गलत नहीं कर रहे हैं तो आपको याद करने की आवश्यकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विश्व की सबसे ऊंची झील है Van lake, option B Chilka, option C Caspian, option D Titicaca. तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन डी टिटिकाका जो है ना आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? Greenland, option A, option B Indonesia, option C Sumatra, option D Java. तो अगर आपने ऑप्शन ए किया है तो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, विश्व का सबसे छोटा महादेश है। Option A Antarctica, option B दक्षिण अमेरिका, ऑप्शन सी उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो अगर आपने ऑप्शन डी किया है तो बिल्कुल ही राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया, जो कि सबसे छोटा महादेश है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? Option A Rocky, option B Andes, option C Karakoram, option D Alaska. तो अगर आपने ऑप्शन बी किया है तो एंडीज जो कि आपका राइट आंसर हो सकता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। ऑप्शन ए गोबी का मरुस्थल, ऑप्शन बी सहारा मरुस्थल, ऑप्शन सी कालाहारी मरुस्थल, ऑप्शन डी थार मरुस्थल। तो यहाँ पर अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सहारा मरुस्थल, बिल्कुल ही सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग जलमंडल का विस्तार है? Option A twenty nine percent, option B sixty five percent, option C seventy one percent, option D seventy four percent. तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है सेवेंटी वन परसेंट। बाकी ट्वेंटी नाइन परसेंट पर जो है अपना भूमि है, अपनी ज़मीन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सबसे बड़ा महासागर है। Option A Prashant, option B Antarctica, option C Antarctica, option D Hind. तो यहाँ पर जो है ना आपका राइट आंसर होगा प्रशांत महासागर। अगर आपने ओशियंस स्पेसिफिक किया है तो बिल्कुल ही सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, विश्व का सबसे गहरा गर्त है। सुडा गर्त या Puerto Rico, option C Mariana Trench, option D Tonga गर्त। तो यहाँ पर जो है ना आपका ऑप्शन सी मैरियाना ट्रेंच इसका सही आंसर है। अब नेक्स्ट पार्ट में मैं फोर्टी वन से सिक्सटी तक के सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। इससे पहले भी मैं क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूं, अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे रखी है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आप जो है ना क्वेश्चंस को आंसर देने की कोशिश ज़रूर करें। इसके बाद ये जैसे ही पूरा वीडियो होगा फिर इसका एक प्रैक्टिस करवाएंगे, जिनके सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने होंगे। फिर अपना स्कोर देख सकते हैं आपने कितना स्कोर किया है। फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर ले और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि आपके पास समय समय पर वीडियो पहुंच सके। जय हिंद फ्रेंड्स, जय हिंद students, thank you for watching.